हाय एवरीवन, मैं हूँ स्मिता और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल Smita's Kitchen Aroma में। तो आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ बेहद tasty cafe style tortilla wrap, जो आजकल हर जगह ट्रेंड कर रहा है और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया है। इसलिए इसकी सुपर इजी और सुपर टेस्टी रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। ये जो रैप है बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आज मैं आपको टू टाइप के Tortilla wrap बताने जा रही हूँ। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। को पैन में लेना है एक टीस्पून बटर। बटर के मेल्ट होते ही आपको उसमें डालना है एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हल्का सा भुनने के बाद आपको उसमें डालना है एक छोटी बारीक कटी शिमला मिर्च। प्याज और शिमला मिर्च बस एक मिनट के लिए आपको उसे भुनना है और उसके बाद आपको डालना है एक छोटा बारीक कटा हुआ टमाटर। इन सभी चीज़ों को आपको बस दो मिनट के लिए पकाना है, इसका कच्चापन जाने देना है। अभी इसमें आपको डालना है एक टीस्पून रेड चिली सॉस, एक टीस्पून सोया सॉस। इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिला लेना है। यहाँ मैंने 100 ग्राम पनीर लिया है, उसे छोटे-छोटे क्यूब्स में काट लिया है। इसे आपको बस दो मिनट पकाना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो Subscribe करिए और आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो like करिए और शेयर करना ना भूलें। मैंने एक Tortilla लिया है और इसकी जगह आप मैदे की या फिर गेहूँ के आटे की रोटी भी यूज़ कर सकते हो। ये Tortilla आपको बेकरी में आसानी से मिल जाएगा इस तरह के पैक में। आपको इसे इस तरह चार पार्ट में फोल्ड करना है, बस क्रीज आ, आ जाए, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है आपको इसे। देखिए लाइंस आपको दिख रही है। इसे आपको इस तरह कैंची से या फिर नाइफ से काट लेना है सेंटर पॉइंट तक। बस Tortilla के चार पार्ट्स जो है, चार पार्ट्स में अलग-अलग आपको स्टफ़ करना है। देखिए पहले इसमें मैं मेयोनीज़ लगा रही हूँ। हाँ, आप इसमें कोई भी पिज़्ज़ा सॉस या फिर अलग प्रकार के सॉस रहते हैं वो भी लगा सकते हो। इसमें बस एक ध्यान रखना है आपको, थोड़ा आउटर लाइन छोड़ के स्प्रेड करना है। दूसरे पार्ट में मैं रख रही हूँ प्याज टमाटर के स्लाइसेस।
आपको स्लाइसेस ज़्यादा मोटे नहीं लेना, नहीं तो फिर आपको रैप बनाने में दिक्कत जाएँगी। थर्ड पार्ट में मैं डाल रही हूँ मोज़रेला चीज़। अगर आपको ज़्यादा चीज़ पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हो, बस थोड़ा आउटर लाइन छोड़ के, क्योंकि अगर ये मेल्ट हो जाने के बाद बाहर निकलेगा इसलिए। लास्ट एंड फोर्थ पार्ट में आपको डालना है पनीर स्टफ़ जो आपने अभी बनाया है। और अभी इंटरेस्टिंग पार्ट देखिए मैं किस तरह रैप कर रही हूँ। एक एक पार्ट को लेके आपको फोल्ड करते जाना है। बस ध्यान रखना है आपको जो भी स्टफ़ है आपका वो लास्ट पार्ट में भरना है। देखिए कितना मस्त रैप तैयार हो गया है। एक गरम पैन में थोड़ा सा बटर लेना है और उसे अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। और आपने जो रैप तैयार किया है उसे बस एक मिनट के लिए दोनों साइड से पकाना है। बस थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन होने देना है आपको दोनों साइड से। देखिए ये एक साइड तो हो गई, मैं इसे फ्लिप कर रही हूँ। अभी आपको दूसरे साइड से इसे पकाना है। ये हो गया आपका पनीर स्टफ Tortilla wrap. अभी बनाते हैं दूसरे टाइप का। मैंने लिए हैं दो बॉइल्ड पोटैटो, एक teaspoon cornflour, half teaspoon chilli flakes और हाफ टी स्पून ओरिगेनो और स्वादानुसार नमक। इसे आपको अच्छे से मिला लेना है। आपको इसकी टिक्की बनानी है। चिली फ्लेक्स और ओरिगानो टेस्ट को इन्हांस करने के लिए डाले हैं। आपको और कुछ डालना है तो वो आप डाल सकते हो अपने टेस्ट के अनुसार। गरम पैन में आपको थोड़ा सा बटर डाल के उसे अच्छे से स्प्रेड करना है और आलू की एक टिक्की बना के उसे हल्का सा ब्राउन होने तक आपको पकाना है दोनों साइड से। मैं Tortilla wrap में जो टिक्की रख रही हूँ, बर्गर टिक्की या फिर आलू टिक्की, इसकी जगह आप कोई भी स्टफ़ ले सकते हो, जैसे वेजीज़ है या फिर फ्रेंच फ्राइज़ है, कुछ भी रख सकते हो। फिर वही प्रोसीजर आपको फॉलो करना है, जैसे टॉर्टिया को चार पार्ट में फोल्ड कर लेना है, उससे ज़्यादा प्रेस नहीं करना। टॉर्टिया को आपको इस तरह कट करना है सेंटर से पॉइंट तक। पहले रैप में मैंने यहाँ पहले पार्ट को मेयोनीज़ लगाया था, यहाँ मैं शेजवान सॉस स्प्रेड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा मोटी परत नहीं रखनी है अपनी और आउटर लाइन छोड़ देना है। फिर से मैं यहाँ टमाटो और ऑनियन की स्लाइसेस रख रही हूँ।
यहाँ मैं मोज़रेला चीज़ की जगह चीज़ स्लाइस रख रही हूँ और बस इसका जो एक पार्ट बाहर आया है उसे मैं फोल्ड कर ले रही हूँ ताकि बाहर ना निकले। अब आखिरी में मैं, मैंने जो बनाई है टिक्की वो रख रही हूँ। एक एक पार्ट फोल्ड करते जा रही हूँ। आप देखिए किस तरह। जब फोल्ड करते हो तब थोड़ा सा प्रेस करना है आपको। और मैं आपको फिर से एक बार बताऊंगी, जो आप स्टफ़ तैयार करते हो, जैसे मैंने पनीर का किया था या अभी आलू टिक्की बनाई है, वो आपको उस तरह का स्टफ़ लास्ट में भरना है। वैसे ही आपको एक पैन में, गरम पैन में बटर डालना है और दोनों साइड से आपको रैप को पकाना है हल्का सा ब्राउन होने तक। फ्लेम आपको मीडियम रखना है। ये देखिए आपका पोटैटो स्टफ़ Tortilla wrap तैयार है। अब जब उसे बटर में पकाते हो तो जो अंदर का स्टफ़ है वो पूरा पक जाता है। जैसे चीज़ है वो मेल्ट हो गया है, टमाटो थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और इसी वजह से इसका टेस्ट लाजवाब होता है। ये देखिए आपका Tortilla wrap तैयार है। आप इसे मेयोनीज़ या फिर टमाटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हो। बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लगता है। तो फूडीज़, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और ऐसी ही नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।